Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. Friend, आपको हमारे सभी ऑनलाइन कुकिंग कोर्सेज देखने के लिए आपको हमारे चैनल के होम पेज से प्लेलिस्ट पर जाना है। प्लेलिस्ट पर आपको हमारे सभी cooking and baking courses courses की सभी रेसिपियां देखने को मिलेगी। आप हमारी सभी रेसिपी को 200 ml या फिर 250 ml cup set दोनों में से कोई से भी कप सेट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, आज हम अपने ड्राई मसाला कोर्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। इस कोर्स की रेसिपी नंबर 12 PAV BHAJI MASALA की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने आए हैं। फ्रेंड, PAV BHAJI MASALA की रेसिपी को शुरू से आखिरी तक जरूर देखिएगा। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं MARKET STYLE PAV BHAJI MASALA कैसे बनाया जाता है। फ्रेंड, PAV BHAJI MASALA बनाने के लिए मैं सबसे पहले फ्लेवर वाले मसाले यूज कर रही हूँ। फ्लेवर वाले मसालों में मैं सबसे पहले ले रही हूँ छोटी हरी इलायची। इसके बाद मैं ले रही हूँ बड़ी इलायची, जिसको मसाला इलायची भी कहा जाता है। अब मैं ले रही हूँ एक इंच के करीब दालचीनी का टुकड़ा। इसके बाद मैं ले रही हूँ छोटे साइज में एक जावित्री का टुकड़ा। इसके बाद मैं ले रही हूँ छोटे साइज का एक चक्रफूल। चक्रफूल ऑप्शनल में, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। चक्रफूल के बाद मैं ले रही हूँ लौंग। इसके बाद मैं ले रही हूँ साबुत काली मिर्च। फ्रेंड, इन खुशबू वाले मसालों को हल्का सा गर्म होने तक भूनना है। इन मसालों को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, ज़्यादा भूनने से मसालों का फ्लेवर ख़त्म हो जाता है। मसालों के अंदर मॉइस्चर न रहे, इसलिए आपको अपने इन मसालों को मीडियम फ्लेम पर हल्का सा गर्म करना है। फ्रेंड, एक से दो मिनट हो गए, मैं अपने इन मसालों को हाथ लगा कर देखती हूँ, मेरे मसाले गर्म हो गए। अब मैं अपने इन मसालों को एक प्लेट में कर दूँगी। फ्लेवर वाले मसालों को गर्म करने के बाद अब मैं ले रही हूँ साबुत धनिया। इसके बाद मैं ले रही हूँ जीरा। जीरा लेने के बाद अब मैं ले रही हूँ हरी सौंफ। इन तीनों मसालों को भी लो फ्लेम पर हल्का सा गर्म करना है। फ्रेंड, मसालों को भूनते हुए हाथ लगा कर देखना है। अगर आपका मसाला गर्म हो जाता है तो आपको अपने इन मसालों को ठंडा करने के लिए प्लेट में करना है। अब मैं PAV BHAJI MASALA बनाने के लिए ले रही हूँ मेथी के दाने। फ्रेंड, मेथी बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है, इसलिए आपको अपने मेथी के दानों को लो फ्लेम पर पंद्रह सेकंड से आधा मिनट तक ही गर्म करना है। ये देखिए फ्रेंड, मेरे मेथी के दाने गर्म हो गए। अब मैं अपने इन मेथी के दानों को प्लेट में कर रही हूँ। अब मैं ले रही हूँ एक बड़े साइज का तेज़पात। अगर आपके तेज़पात का साइज छोटा है तो आपको दो तेज़पात लेने हैं। तेज पत्ते को अलट पलट कर हल्का सा गर्म करना है लो फ्लेम पर। फ्रेंड, तेज पत्ता जल्दी रोस्ट हो जाता है, इसलिए हमने अपने खुशबू वाले मसालों के साथ तेज पत्ते को रोस्ट नहीं किया था। आधा मिनट तेज पत्ते को गर्म करने के बाद अब मैं इस तेज पत्ते को भी प्लेट में रख रही हूँ। अब मैं ले रही हूँ नमक। PAV BHAJI MASALA के बन जाने के बाद मसाले में नमी ना आए, इसलिए मैं नमक को हल्का सा गर्म कर रही हूँ। नमक को गर्म करने से नमक में जो मॉइस्चर होता है वह सब खत्म हो जाता है। नमक को भी लो फ्लेम पर हल्का सा गर्म करना है। सफ़ेद नमक आप यहाँ पर कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके टेस्ट में हो। फ्रेंड, नमक के गर्म हो जाने के बाद नमक को एक दूसरे बाउल में करना है। अब मैं ले रही हूँ कसूरी मेथी। फ्रेंड, कसूरी मेथी बहुत जल्दी रोस्ट हो जाती है, इसलिए आपको अपनी कसूरी मेथी को बंद गैस पर ही हल्का सा रोस्ट करना है। मेरा पैन पहले से ही गर्म है, इसलिए मैं अपनी इस कसूरी मेथी को बंद गैस पर पंद्रह सेकंड के लिए रोस्ट करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मेरी कसूरी मेथी रोस्ट हो गई है। अब मैं अपने इस कसूरी मेथी को भी प्लेट में कर रही हूँ। सभी खड़े मसालों के गर्म हो जाने के बाद अब मैं इन सभी मसालों को ठंडा करने के लिए रखूँगी।
ये देखिए फ्रेंड, हमारे सभी मसाले ठंडे हो गए हैं। आप अपने इन सभी मसालों को गैस पर गर्म न करके धूप में रखकर भी गर्म कर सकते हैं। मसालों के ठंडा हो जाने के बाद अब मैं अपने इन मसालों को मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। मसालों को मिक्सी के जार में डालने के बाद अब मैं इनका बारीक पाउडर बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने सभी मसालों का बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर दिया है। अब मैं अपने इस मसाले में पाउडर वाले मसाले डालना शुरू करूँगी। पाउडर मसालों में मैं सबसे पहले ले रही हूँ हल्दी। इसके बाद मैं ले रही हूँ अदरक का पाउडर। अदरक का पाउडर आप रेडीमेड या फिर घर का बना हुआ कोई सा भी ले सकते हैं। अब मैं ले रही हूँ काला नमक। इसके बाद मैं ले रही हूँ सफ़ेद नमक, जिस नमक को हमने गर्म किया था। अब मैं ले रही हूँ अमचूर पाउडर। आपको अपने इस मसाले में कलर और टेस्ट दोनों देने के लिए मैं ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। फ्रेंड, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर खाने में कम तीखी होती है, यह कलर देने का ज़्यादा काम करती है। अगर आपको अपने इस मसाले में कलर देने के साथ साथ तीखापन भी देना है तो आपको कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर के साथ एक छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर भी लेनी है। यह आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है। फ्रेंड, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आप कोई से भी ब्रांड का यूज कर सकते हैं जो आपके टेस्ट में हो। अब मैं अपने मसाले में कलर देने के लिए और मसालों के साथ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भी डाल रही हूँ। अब मैं इन सबको मिक्सी में घुमाकर सभी मसालों को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद हमारे सभी मसाले आपस में अच्छे तरीके से मिक्स हो गए हैं। फ्रेंड, मसालों में कोई लम्स ना रहे इसलिए मसालों को एक बार छलनी में छानना है। ये देखिए फ्रेंड, मसाले को छलनी में छानने के बाद हमारा PAV BHAJI MASALA परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ बनकर तैयार हो गया है। आपको हमारे पाव भाजी मसाले का कलर दिखाई दे रहा होगा, कितना अच्छा कलर बनकर आया है। अब मैं अपने इस मसाले की प्लेटिंग करूंगी और आपको बताऊंगी कि हमारा मसाला कितने वेट में बनकर तैयार हुआ है।
फ्रेंड, आप इसमें एक छोटी चम्मच गार्लिक पाउडर मिलाकर गार्लिक वाला PAV BHAJI MASALA बनाकर तैयार कर सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने पाव भाजी मसाले की प्लेटिंग कर दी है। हमारी बताई गई रेसिपी से यह PAV BHAJI MASALA 12 बड़े चम्मच और ग्राम के हिसाब से 80 से 85 ग्राम बनकर तैयार होता है। फ्रेंड, आप अपने इस पाव भाजी मसाले को एयर टाइट कंटेनर में करके 8 से 9 महीने आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं। आपको हमारा PAV BHAJI MASALA देखने में मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा होगा। ये आपको देखने में जितना अच्छा दिखाई दे रहा होगा, इसकी पाव भाजी भी बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है। आप हमारी बताई गई रेसिपी से एक बार अपने घर पर PAV BHAJI MASALA ज़रूर बनाकर देखिएगा। फ्रेंड, अगर आपको हमारे DRY MASALA के कोर्स में PAV BHAJI MASALA की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बराबर में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलने वाला है। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके अपने कोई डाउट्स हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट्स को शेयर कर सकते हैं। फ्रेंड, PAV BHAJI MASALA की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स की रेसिपी नंबर 13 न्यू फ्लेवर से न्यू तरीके से बनी मसाला की रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.